Hello everyone, welcome to Times of Mathematics YouTube channel. Students, मैं अमित पांडे आज आपके लिए लेकर आया हूँ क्लास b.sc की मैथमेटिक्स और हम पढ़ रहे हैं बुक Real analysis. तो बेटा आज सेकंड लेक्चर है यूनिट थर्ड, जो है लिमिट पॉइंट की थर्ड यूनिट, जिसमें सेकंड लेक्चर पढ़ रहे हैं। इससे फर्स्ट लेक्चर पे हमने लिमिट पॉइंट की डेफिनेशन और theorem पढ़ाई थी। आज आगे की theorem देख रहे हैं, बहुत अच्छी और इम्पोर्टेंट theorem है, कुछ अलग सीखने को मिलेगा आज हमें। तो देखिए theorem क्या है, show that the set of rational number Q have infinite limit points. आप शो कीजिए कि रियल रेशनल नंबर के पास अपने अनगिनत लिमिट पॉइंट्स होते हैं, और कौन से होते हैं, which are all real numbers, सारे के सारे रियल नंबर। देखो रियल नंबर सारे इसके अंदर भी नहीं आते, ये छोटा है इस, फिर भी सारे रियल नंबर इसके लिमिट पॉइंट है। तो अभी हम सब देखेंगे भी और ये शो भी करेंगे। तो देखिए पहले क्वेश्चन समझना बहुत जरूरी है। हमें ये बताना है कि रेशनल नंबर के पास बहुत सारे लिमिट पॉइंट होते हैं। तो शुरुआत करते हैं, let x zero belongs to R, मतलब कोई भी बिंदु, मैंने पहले भी डेफिनेशन अगर नहीं पढ़ी है तो प्लीज सजेस्ट करूंगा आप जाके डेफिनेशन को पढ़ लें, तभी आपको समझ में आएगा। तो एक्स जीरो जो भी इसको भी लिमिट पॉइंट बोल रहे हैं वो कहीं भी हो सकता है रियल लाइन का। तो x zero belongs to R जरूरी नहीं है सेट के अंदर का हो, बाहर का, अंदर का, कहीं का भी हो सकता है। तो let x zero belongs to R be any arbitrary point. Arbitrary इसलिए कहा जा रहा है कि कोई सा भी रैंडमली चूज करके कोई सा भी हो सकता है, और जो बात इसके लिए लागू होगी वो सारे रियल नंबर्स के लिए लागू होगी, रियल नंबर के अंदर सारे रेशनल के लिए लागू होगी, सारे रेशनल के लिए लागू होगी। ठीक है, तो मान लिया कि माना एक्स जीरो कोई आर्बिट्रेरी पॉइंट है और वह x zero become a limit point. X zero limit point कब बनेगा, if any open interval जो एक्स जीरो को रख रहा हो contain at least one point of set Q. जो देखो मान लिया ये रियल लाइन है हमारी, यहाँ पे कोई बिंदु है एक्स जीरो, ये लिमिट पॉइंट कब बोला होगा, जब इसके आसपास का एक ओपन इंटरवल, मान लिया जी नाम का एक ओपन इंटरवल बना लिया, जी के अंदर कौन है, x zero belongs to G, बोला भी उसने एनी ओपन इंटरवल जी नाम दे देंगे, any open interval G containing x zero, जो एक्स जीरो को रखता हो ऐसा ओपन इंटरवल बनाया, ओपन इंटरवल जिसके अंदर एक्स जीरो है। अब ये ओपन इंटरवल कम से कम एक बिंदु रेशनल नंबर का जरूर रखता हो, x distinct from x zero, मतलब इस एक्स जीरो के अलावा यहाँ पे कोई ना कोई क्यू का एलिमेंट जरूर हो।
ये बताना है। अगर ऐसा हो गया तो ये पॉइंट लिमिट पॉइंट होगा। अब फिर हमने जरा सोचा कि we know open interval, हमें तो पता है ओपन इंटरवल के अंदर तो ओपन इंटरवल के अंदर तो हमें पता है इनफाइनाइट इनफाइनाइट Rational number होते हैं और इसके अंदर इनफाइनाइट इरेशनल भी होते हैं। अब मुझे इरेशनल से क्या लेना, मुझे तो ये देखना था कि नहीं इस ओपन इंटरवल में इसको छोड़ के और भी कोई क्यू का एलिमेंट है यहाँ, और भी यहाँ तो बहुत सारे हैं, हमें तो चलो एक की जरूरत थी। हमने बोला we know that open interval contain infinite rational and irrational numbers. हमें पता है किसी ओपन इंटरवल के अंदर तो बहुत सारे रेशनल इरेशनल दोनों होते हैं। तो फिर तो हमने बोल दिया अरे वाह ये तो बहुत अच्छी बात होगी, हम तो एक ढूंढ रहे थे, यहाँ तो बहुत सारे निकल गए, कोई बात नहीं, हमें तो एक की जरूरत थी। तो अतः ये कह सकते हैं कि जो ओपन इंटरवल जो एक्स जीरो से के आसपास बना था, उस ओपन इंटरवल में से अगर मैं एक्स की गिनती ना करूं, x minus g open interval minus x zero, तो ये इस क्षेत्र में एक्स जीरो छोड़ के इस क्षेत्र में ये वाला यहां से यहां तक, यहां से यहां तक, इस क्षेत्र में Q के साथ इंटरसेक्शन में फाई नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि Q मतलब Rational number और इस क्षेत्र में भी Rational number होने की वजह से दोनों में कुछ ना कुछ कॉमन जरूर होगा। या सीधी भाषा में ये बोलो कि इस एक्स जीरो को छोड़ के बचे हुए हिस्से में कोई ना कोई सेट का एलिमेंट जरूर होगा, तो इसलिए दोनों का इंटरसेक्शन फाई नहीं आएगा, खाली नहीं है। हम कह सकते हैं कि rational number Q have infinite limit point. अब ये आर्बिट्रेरी बोला तो ये भी हो सकता है मैं यहाँ पर कोई दूसरा पॉइंट बनाऊं, ऐसे ओपन इंटरवल करूं, उस पे भी एक ना एक, क्योंकि ओपन इंटरवल के अंदर बहुत सारे अनगिनत रेशनल होते हैं तो एक तो होगा ही होगा जब अनगिनत हो रहे तो, ठीक। तो ये वाला भी लिमिट पॉइंट, ये वाला भी, ये वाला भी, तो अनगिनत लिमिट पॉइंट है। अब असली बात, अच्छा, और अभी इस यही चीज इरेशनल के लिए भी होगी कि कोई भी इरेशनल एलिमेंट ले लिया कोई भी, और जब मैंने कोई भी बिंदु, हमने कोई भी बिंदु ले लिया, हमने बोला कि भाई ओपन इंटरवल बनाओ, पूरा ऐसे चलेगा ओपन इंटरवल, लेकिन ओपन इंटरवल में तो इरेशनल भी होते हैं, तो अतः वह बिंदु भी लिमिट पॉइंट हो गया किसका, इरेशनल का। अब असली चीज ये है कि which are all real number, ये कैसे पता चला? तो देखो आप अगर देखोगे चाहे कोई सा भी नंबर लो, जैसे मैंने बोला अंडर रूट टू, तो अंडर रूट टू जैसे होता कहाँ है अंडर रूट टू, अगर मैं लाइन में बताऊं तो देखो ये वन होता है, ये one point four one four value होती है अंडर रूट टू की। और भी हो सकता है, मैंने रूट टू इसलिए कह रहा क्योंकि अगर मैं बोलूं क्या रूट टू क्यू का रेशनल नंबर का नेबरहुड है, तो देखो बिल्कुल होगा। क्यों? देखो क्यू के अंदर ये नहीं आता फिर भी, लेकिन इस बिंदु के आसपास जब ओपन इंटरवल बनाऊंगा तो इस बिंदु को छोड़कर इस ओपन इंटरवल के अंदर क्यू के भी हैं और क्यू सी के भी हैं। तो जब ऐसा होता है कि किसी बिंदु के आसपास सेट का कोई ना कोई एक एलिमेंट भी होता है तो उस बिंदु को लिमिट पॉइंट बोलते हैं। तो देखो under root two limit point हो गया क्यू का, लेकिन अंडर रूट टू अंदर बिलोंग नहीं करता फिर भी लिमिट पॉइंट। तो कहने का मतलब यह है कि कोई भी रियल नंबर उठा लो, हर किसी के आसपास जब ओपन इंटरवल बनाएंगे तो उसमें क्यू भी होंगे, उसमें क्यू सी भी होंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि सेट के हर बार ओपन इंटरवल में एलिमेंट होंगे, तो क्यू के बाद भी अनगिनत सारे रियल नंबर नेबरहुड है, ओ सॉरी लिमिट पॉइंट है, क्यू सी के भी सारे लिमिट पॉइंट है। तो मतलब रियल पूरा का पूरा रियल नंबर के कोई से भी बिंदु उठा लो, सब के सब लिमिट पॉइंट है, किसके? क्यू के भी और क्यू सी के भी, क्योंकि किसी भी बिंदु के आसपास ओपन इंटरवल बनाओगे वहां क्यू जरूर मौजूद होगा, वहां क्यू सी जरूर मौजूद होगा, इसलिए उस बिंदु को हम लिमिट पॉइंट बोलेंगे। या यूं बोल सकता हूं पूरे रियल नंबर को मैं लिमिट पॉइंट बोल सकता हूं, क्यू का भी और क्यू सी का भी। ठीक है, अब इसी तरीके से अगली नेक्स्ट theorem देखते हैं हम। I hope ये समझ में आया होगा आपके। अब आ जाते हैं show that the set of real number R, कि सिद्ध कीजिए जो रियल नंबर है have infinite limits point. Real number के पास भी बहुत सारे लिमिट पॉइंट हैं। अच्छा ये तो देखो ये है कितने होंगे और ये बात है कौन कौन से होंगे। तो जैसे Q और Q C में बहुत सारे हैं, लेकिन अगर पूछेगा कौन से हैं तो बोलेंगे सारे रियल नंबर। सेम यहाँ भी रियल के पास भी बहुत सारे हैं और कौन से हैं पहचान कराओ उनकी, तो which is all real number, सारे रियल नंबर हैं। अब यहाँ तो देखो बहुत सिंपल सी बात है। देखो माना एक्स जीरो कोई बिंदु है, ये हमने बोला कि माना एक्स जीरो कोई बिंदु है, ठीक, बी एनी आर्बिट्रेरी पॉइंट, कोई भी यहाँ real number real minus infinity से प्लस इंफिनिटी के बीच में कोई भी बिंदु है x zero, x zero belongs to R, any arbitrary point, x zero become पर लिमिट पॉइंट। ये लिमिट पॉइंट कब बनेगा? जब इसका एक ओपन इंटरवल होगा जी, Open interval G containing x zero, जो एक्स जीरो को रखता हो, साथ में contain at least one point of R distinct from x zero. X zero के अलावा इस ओपन इंटरवल में एक ना एक रियल नंबर होना चाहिए। अबे भाई कैसी बात कर रहे हो, वो तो होगा ही होगा, क्योंकि we know open interval के अंदर तो ये ये सारे हैं क्या, ये सारे हैं क्या, ये पूरी लाइन ही रियल नंबर है। आप इसको नहीं गिनोगे लेकिन बाकी सारे तो रियल नंबर हैं। तो हमें तो एक चाहिए था सेट का, यहाँ तो सारे ही वही हैं। तो हम बोलेंगे हाँ, रियल नंबर का सेट किसी भी बिंदु के आसपास एरिया बनाओ, सब जगह रियल भरा पड़ा है। तो x zero belongs to open interval, open interval के अंदर एक्स जीरो है और रियल नंबर का सेट और इंटरसेक्शन इस एरिया एक्स जीरो को छोड़ के ये एरिया और रियल नंबर पे कॉमन लेंगे, कभी भी खाली क्यों आएगा, ये सारे जो बचे हुए बिंदु हैं वो भी तो आर के ही हैं। तो इसके ये ओपन इंटरवल और आर में अगर कॉमन लूंगा तो कभी भी खाली नहीं आएगा। तो बोल सकते हैं कोई भी पॉइंट, चाहे ये वाला पॉइंट उठा लो, चाहे ये वाला पॉइंट उठा लो, ये सब बिलोंग करेंगे कहाँ पे, आर पे। सारे पॉइंट होंगे कहाँ पे, आर पे। तो हम कह सकते हैं hence every point of set of real numbers R is a limit point. मतलब हर एक point of set of real number, real number का हर एक पॉइंट, पूरी रियल नंबर का हर एक बिंदु लिमिट पॉइंट कहलाएगा रियल नंबर के सेट are का। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार ऐसे भी पूछा जाता है। यहाँ तो मैंने बोलता कि रियल नंबर के पास बहुत सारे लिमिट पॉइंट है, ये सिद्ध करो और वो रियल ये कौन कौन से हैं ये। लेकिन अगर क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है, show that the set of real number have every point is limit point. So सिद्ध कीजिए कि रियल नंबर का हर एक पॉइंट अपना खुद का हर एक पॉइंट लिमिट पॉइंट हो। तो इसको भी सेम ऐसे करेंगे। I hope video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। बेटा इसमें आपको Real analysis के एम सी क्यू भी मिलेंगे, आप देख रहे होंगे यहाँ पे एम सी क्यू का प्लेलिस्ट आ रही होगी, वहां क्लिक कर सकते हैं। साथ में नंबर आ रहा है, कांटेक्ट कर सकते हैं। और Real analysis बहुत अच्छी बुक है, पूरे सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी लाने वाली बुक है। I hope आपको अच्छी लग रही होगी। कमेंट में नहीं, थोड़ी कंजूसी कर रहे हैं, कमेंट कीजिए जो भी आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो अच्छा कीजिए, सजेशन देना है सजेशन दीजिए। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Okay bye.